जब पार्टनर इग्नॉर करें तब ये करो Hello Friends, LoveDubes YouTube चैनल में आप सभी का स्वावत तो हम अकसर ये कम्प्लाइन करते रहते हैं कि पार्टनर इग्नॉर कर रहा है पार्टनर पता नहीं क्यों हमें अच्छे से बुला नहीं रहा, बातचीत नहीं कर रहा हम क्या करें, हम ठक चुके हैं बार बार ये चीज़े करने से तो आपको क्या करना है, आपको ये सोचना है, ये समदना है कि ऐसा क्यों हो रहा है, राज के वीडियो में यही मैं बात करने वाला हूँ कैसे चीज़े क्यों होती है, इसके पीछे क्या वज़े होती है और लोग जब भी ऐसा करें तो हमें क्या सोचना चाहिए सबसे पहला जब भी पाटनर इग्नॉर करें तो उसके कुछ वज़ा होती है उसमें एक वज़ा है उनकी खुद के प्रॉब्लेम्स उनकी family के problems, उनके career के problems या उनके दिमाग में कुछ ऐसा है उसके problem तिस अब जो personal problem होते हैं वो हमें कभी समध नहीं आता है नहीं हम समध ना चाहते हैं, क्यों? क्योंकि हम समधते हैं कि हमारे problem सबसे उपर है लोगों के या अपने partner के problem हाँ वो तो चलता रहता है जैसे अक्सर आपने देखा होगा कि लोग दूसरों के घर पे कुछ हुआ होता है तो अच्छी अच्छी बाते philosophy जाडने आ जाते हैं कि नहीं ऐसा होता है, संसार है, part of life है लेकिन जब अपने घर होता है तो ऐसा करते हैं जैसे कि यह दूख इतना बड़ा है कि किसी के साथ हुआ ही नहीं तो ऐसा behavior मत करें उनके personal problem बहुत ही बड़ी वज़ा है आपको ignore करने की कई रिस्तों में यह गलत फहमी हो जाती हमें लगता है कि किसी और के प्यार में होंगे इसलिए हमें ignore करते हैं हर बार ऐसा नहीं होता कि personal problem भी होते हैं तो यह problems आपको समझने होंगे क्योंकि personal problems उनके दिमाग में उतने हावी हो गए तो वहाँ पे दिक्कत होना शुरू हो जाएगा क्योंकि वह अच्छे नहीं रहेंगे खुश नहीं रहेंगे तो इस रिस्ते को कैसे अच्छा रखेंगे तो सबसे पहली यह बहुत ही बड़ी वज़ा है जब भी बादनर ignore करें तो उन्हें समझे कि हुआ क्या है क्योंकि कई लोग होते हैं में कुछ करना चाहते हैं कि फैमिली में कोई छोटे मोटा इस्यू जा जाते हैं उनके कॉलेज में और कोई दोस्तों के साथ कुछ मन मुटा हुआ होता है कुछ भी होगा होगा तो यह समझे कि यह तो रीजन नहीं है सबसे पहला यही क्वेश्चन आपके दिमाग में होना चाहिए दूसरी वज़ा है जब भी वह इग्नोर करते है तो हो सकता है कि आपने कोई ऐसी बात बोली हो या फिर जगरा कि यह फिर चोटा मुटा जिसकी वज़़ा से आपको इग्नौर करे है क्यूंकि कई बार क्या होता है हम जगला करते हैं जगले में कुछ ऐसा बोल देते हैं कि हमारे emotions पर हमारा खुद का control नहीं होता है और ये बोल देना फिर बाद में हमें याद नहीं रहता है लेकिन उनको याद रह जाता है क्योंकि जब भी कुछ ऐसी बाते बोली जाए तब सामने वाले को याद रहते ही रहते हैं चाहिए आप लाख बार माफी माँगें लेकिन वह गाव कहीं ना कहीं बहुत टाइम ले लेते हैं तो जब भी जगला हो या कुछ हो जाए तो कुछ भी ऐसा ना बोल दे जिससे कि वह फिर आगे चलकर आपको इग्नॉर करने लगे क्योंकि कई बार ये इस्यू रिस्तों में देखा गया है तो आपको ये चीज खास समझने चाहिए तो ये दो चीज़े हैं जिससे वह इग्नॉर करेंगे आपको कमेट बॉक्स में बताईए कि आपके रिस्ते में कौन सी वज़ा है तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंट वीडियो को देख रहे हैं सारे जीए बीए फ्रांजा मचूंग लेला जो भी है वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कोई भी सवाल या सुझा हो कमेट बॉक्स में बताना ना बुलिए थैंक्य दोस्तों नो बैटर लेव बैटर